नमस्कार सभीका श्वागत है सैकरो शमर्थक के साथ ससीबिंद पासवान ने सिधोली पंचायत से मुख्या पद के लिए आज नमंकन किया है बता दें कि सभी वर्ग के लोग इस नमंकन परक्रिया में मौजूद थे और सिधोली पंचायत से रैली निकल कर हायागाट परखंट पहुंचा जहां ससीबिंद पासवान हायागाट वीडियो और आपकी डाली शाहूद से मिलते हैं नमंकन परक्रिया सुरू होती है नमंकन करानी के बाद जैसे ही बाहर आते हैं सैकरो के शंख्या में बाहर खरे समर्थक जिंदाबाद के नारे लगाते हैं बता दें जो ससीबिंद पासवान है उन्होंने हमसे बात करते हुए कहा कि पंचायत में सिर्फ और सिर्फ विकास के लिए हमारे हैं पिछले पांच साल से हम एक्टिव हैं यहां पर सेवा कर रहे हैं और सभी धर्मों के लोगों का इजट सम्मान कैसे होना चाहिए वो मुझे पता है क्योंकि मैं एक सिक्षट उमिदवार हूँ ससिबिंद पासवान ने ये भी कहा है कि जगा जगा जहां जल जमाव की समस्या बनी हुई है सिदोली पंचायत में और बहुत सरे ऐसे बातों पर ससिबिंद पासवान ने कहा है वो हम आपको आगे सुनाएंगे सबसे बहत्पूर्ण जानकारी देदे की गाउं के ही एक युवा है उन्होंने क्या कहा है वो हम आपको सुनाते हैं देखिए पुरा कवरेज देखना चाथे हैं सिक्षित होने के वज़ा से क्या होगा कि जो भी सरकार के तरब से योजनाएं आएंगी वो योजनाएं के बारे में गाउं के मुख़िया अगर सिक्षित होगें तो गाउविनों के पास वो योजनाएं सही सही रूप से पहुँचेगा तो एक तो इनको कंडिडेट के हम लोगों को मुख्यावद बार चुनने का सिख्षित सबसे बड़ा यह चीज़ रहा है दूसरा वारत यह रहा है कि समाज में इनके एक छवी बहुत अच्छी रही है यह समाज के सभी वर्गों को मिला करके चलते हैं और समाज में यही चाहते हैं कि मलब किसी समाज में जैसे कि हमारे सीधोरी पंचायत पे एक बहुत विख्यात रहा है सभी धर्मों के सभी वर्गों के जो ग्रामीनों को सही-साई चीर मिलना चाहिए अभी जो हमारे ग्राम में हम लोगों के वार्में नाले की समस्या है अगर इससे फुर्ग मैंने अविधन भी किया था लेकिन वो समस्या है मुख्या जी के अंतरगत रहते वह अभी भी डियम कार्याल में वो पर आवदन देने लेकिन वो अभी तक हम लोग का जल निकासी की समस्या है तो हम लोग चाहते हैं कि अगर सिक्षित आएंगे तो वो हम लोग की प्रॉब्लों को समझेंगे हम लोग की समस्याओं को समझेंगे और जो जल जमाओ का परकरिया है वो परकरिया जो अच्छे से हो जाया था कि हम जो ये जल जमाव की इस्तिसी से जूजते हैं उससे हम लोग बाहर आ सके हैं मेरा नाम मिनाज अलम हुआ और ये हमारे प्रोसी हैं और साथ में समाज से भी है और मैं भी इस बार उमिदवार के रूप में थरा हूँ आपने वार नम्बर गोटाला सब्सकों सुधार करना वांचायती राज विवस्था को ठीक से चालू करना कुछ चर समने जो पानी लगता है उस पानी का निकासी के लिए कि हजारों एक्चर भूमी में जो पानी लगा हुआ है उसके लिए भी पढ़ियास है गरीबों का कल्यान हो पंचायत में चुटा सरक कच्चे सरक को पक्की करन करना लाइबरेरी का निर्मान करना सुधेन के लिए और सही ब्यक्ति का लाव मिल सके ये मेरा योजना है पंचायत में सभी समाज सभी बर्गों के लोगों को लेकर चलना मेला परतंप अभियान है और गरीब गुर्मों पेव्रधा पिंसेन योजना गरीब गुर्मों को सही मान सम्मान देना और सभी बर्गों का सम्मान देना और सरकार के जन कल्लान योजनाओं को सुचारी रूप से गरीबों के बीच पहुचाना यही मेरा प्राथ्मिक्ता है जन समर्थन से इतिहास बदलने वाला है और क्या सपना देख करके आए हैं पिछले पांच वर्स में क्या हुआ है जो आप नहीं करेंगे पिछले पांच वर्सों में भरष्टाचार और बहुत से काम अभी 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 अभूरा करना है आपके नजर में क्या बरष्टा अचार हुआ है इंदे आवास प्रदान मंत्री आवास में 20 सजा रुपया का लेंदेन हुआ है गरीवों को सही लाब नहीं मिला है आप जो आरोप लगा रहे हैं कोई पूरूफ होगा आपके पास पूरूफ तो है बहुत बहुत सा पूरूफ है जिसको मैंने वीडियो को मौकिक रूप से भी कहा था जिसका अब तक कोई समधा नहीं निकला आपके नजर में मतलब यह जो जितना भी बरष्टा अचार हुआ है वो दूर करेंगे आप इसको मेरा रहेगा जनता के नाम से संदेश कर देना चाहते हैं संदश यही है कि जब हमा आते आएंगे तो सही रूप जो भस चचार हुआ है उसको सही उसे चालू करना अच्छा चबी रहा है भाओं में भी और पंचाइतों में भी मैं सस्विन कुमार पास्वान उमीदवार हूँ किस पद के लिए?